Hello students, welcome to my new video. इस वीडियो में देखने वाले कक्षा नौवीं विषय सामाजिक विज्ञान दिनांक एक सितंबर दो हज़ार इक्कीस के स्माइल थ्री पॉइंट जीरो होमवर्क का मैं यहाँ पर फुल सोल्यूशन देखने वाले हैं। तो वीडियो को जो है आपको ध्यानपूर्वक समझते हुए चलना है। मैं आपको बिल्कुल एक एक क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर को समझाने वाला हूँ। तो वीडियो को जो है आपको पूरा ध्यानपूर्वक समझना है। इसके बाद आपका इसका लिखित में उत्तर प्राप्त कर सकते हैं और कैसे प्राप्त कर सकते हैं आपको वीडियो को बीच में बताऊंगा, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो आप इस वीडियो नीचे जो लाइक बटन दिख रहा है उस लाइक बटन को आप जरूर से दबा देना। तो यहाँ पर देखिए अध्याय दो है संसाधन के रूप में लोग, टॉपिक है इसका मानव संसाधन का परिचय, बस सकल और बिलास की कहानी। हम इसमें देखिए मानव संसाधन का परिचय के बारे में पढ़ेंगे और सकल और बिलास की कहानी हम उसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो यहाँ पर देखिए छात्रों पहले क्वेश्चन हमें दिया गया है कि मानव पूंजी किसे कहते हैं, ह्यूमन इन्वेस्टमेंट हम किसे कहते हैं। तो देखिए अर्थशास्त्र में मानव पूंजी उन सभी संपत्तियों को संदर्भित करता है जो किसी व्यवसाय को अपने द्वारा बेची जाने वाली वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करने की आवश्यकता होती है, है ना। आप इतना मत लिखिएगा ना, इतना नहीं लिखना, आपको लिखना है कहाँ से, आपको लिखना है यहाँ से। मानव पूंजी केवल उन लोगों के लिए शारीरिक श्रम से अधिक है जो एक संगठन के लिए काम करते हैं, है ना। यह अमूर्त गुणों का पूरा सेट है जो लोगों को संगठन में लाते हैं, जो इसे सफल बनाने में मदद कर सकते हैं। इनमें से कुछ में शिक्षा, कौशल, अनुभव, रचनात्मकता, व्यक्तित्व, अच्छा स्वास्थ्य और नैतिक चरित्र शामिल है। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि मानव पूंजी मतलब कि ऐसे कौशल, ऐसे हमारे अंदर स्किल होना चाहिए जिससे हम उसे संसाधन के रूप में परिवर्तित कर सकें।
हेलो स्टूडेंट्स, क्या आपको English बोलने में हिचकिचाहट होती है? अपने English इंटरव्यू की तैयारी करना चाहते हो और फराटेदार English बोलना चाहते हो तो आप सबके लिए है गुड न्यूज़। डाउनलोड ऐप आप सबके लिए लाया है English स्पीकिंग कोर्स, जहां English के टॉप टीचर्स आपको एकदम बेसिक से English बोलना सिखाएंगे, वो भी हिंदी भाषा में। यानी कि आप में से अब हर एक बच्चा English बोल सकता है और साथ ही कोर्स के अंत में आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा। तो अभी जाइए अपने डाउनलोड ऐप पर उस कोर्स को खरीदिए और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजिए। पूरे भारत में सबसे बढ़िया दाम और टॉप क्वालिटी का कोर्स आपको सिर्फ डाउनलोड पर मिलेगा। कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में
है ना। जैसे कि व्यक्ति के अंदर कुछ स्किल होती है, जैसे कि उन्हें शिक्षा अच्छी हासिल करा है, उसके अंदर कुछ काम करने की योग्यता है, हम उसे क्या कहते हैं, मानव पूंजी कहते हैं। इसके बाद देखिए सेकंड क्वेश्चन हमें दिया है, मानव पूंजी में निवेश किस प्रकार किया जाता है, यानी कि हम मानव पूंजी को किस प्रकार विकसित कर सकते हैं। तो देखिए शिक्षा एवं स्वास्थ्य सहित अन्य कई निवेश जैसे कि कार्यस्थल पर प्रशिक्षण, प्रवासन एवं श्रम बाजार की सूचना एक व्यक्तित्व की उत्पादकता को बढ़ा देता है। यानी कि यदि हम उसकी शिक्षा पर इन्वेस्ट करें तो वह मानव पूंजी पर इन्वेस्टमेंट होगा, स्वास्थ्य पर हम इन्वेस्टमेंट करें तो वह मानव पूंजी पर निवेश होगा, इसी प्रकार प्रशिक्षण हो गया, प्रवासन हो गया, श्रम बाजार हो गया, यदि हम इस पर निवेश करें मतलब कि मानव पूंजी पर निवेश है, इसके अंदर इस, इस इसके इससे होता क्या है, जो व्यक्ति उसके अंदर है ना स्किल्स डेवलप होती है और व्यक्ति की उत्पादकता को बढ़ा देता है, व्यक्ति के अंदर काम करने की क्षमता बढ़ती है। अतः मानव पूंजी में निवेश में अधिक दर अधिक आर्थिक समृद्धि में योगदान देती है। अब हम देखते हैं यहाँ पर क्या, अब देखिए यहाँ पर प्रश्न तीन आपको दिया गया है कि मानव पूंजी भौतिक पूंजी से क्यों श्रेष्ठ है, है ना, हमें इसके बारे में बताना। तो देखिए समझते हम, निसंदेह हम मानव पूंजी को सबसे अच्छी पूंजी मानते हैं। मानव पूंजी जो है ब्रह्म श्रम भौतिक पूंजी से कई दृष्टियों से अच्छी है, क्योंकि देखिए नंबर एक पॉइंट लिखा है, मानव पूंजी का आर्थिक विकास की दृष्टि से दोहरा महत्व है, है ना, यानी कि इससे हमें डबल बेनिफिट होती है। लोग विकास के साधन भी है और साध्य भी है, यानी कि वही लोग जो है विकास भी कर रहे हैं और वही लोग जो है विकास है ना, जो उनको है ना प्राप्त हो रहा है उसका भी उपभोग भी कर रहे हैं। एक ओर वे उत्पादन के साधन और दूसरी ओर वे अंतिम उपयोगकर्ता एवं स्वयं साध्य भी होते हैं ना, खुद उत्पादन कर रहे हैं और खुद उसका उपभोग भी कर रहे हैं। इसका कारण है कि विकास का अंतिम उद्देश्य लोगों को बेहतर और अधिक सुरक्षित जीवन प्रदान करना है, यानी कि लोगों की लाइफ स्टाइल को बेहतर बनाना है। दूसरा, मानव संसाधन भूमि और पूंजी जैसे अन्य संसाधनों का उपयोग कर सकता है, है ना। जो मानव है भूमि और पूंजी का उपयोग कर सकता है, किंतु भूमि और पूंजी अपने आप उपयोग नहीं कर सकती, क्योंकि जो मानव है वही तो वही तो है ना पूंजी का इन्वेस्टमेंट करता है, किस प्रकार उसका उपयोग करना है वह मानव का मस्तिष्क ही सोच सकता है। तीसरा हम समझते हैं मानव पूंजी की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि अधिक शिक्षित एवं अधिक स्वस्थ लोगों के लाभ स्वयं उन तक ही सीमित नहीं होते हैं, बल्कि उनका लाभ उन तक भी पहुंचता है जो स्वयं उतने शिक्षित एवं स्वस्थ नहीं होते हैं, जबकि श्रम और भौतिक पूंजी के संदर्भ में ऐसा नहीं होता है। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि जैसे कोई मानव मानव है, कोई व्यक्ति है, कोई आदमी है, उसके पास कोई स्किल है तो वे उस स्किल का प्रयोग करके वे उन तक भी उन स्किल को पहुँचा सकता है जो कि अशिक्षित है, है ना, स्वास्थ्य स्वस्थ नहीं है, है ना, ऐसे वे संसाधन को डेवलप कर सकता है, लेकिन भूमि है ना, ये जो भौतिक पूंजी है वे डेवलप नहीं कर सकती है। प्रश्न चार हम देखते हैं, सकल और बिलास की कहानी में क्या भिन्नता है। तो चलिए हम समझ है ना समझ लेंगे। तो देखिए सकल और बिलास के बीच निम्नलिखित अंतर ध्यान देने योग्य है। देखिए पहला क्या है, सकल जो है स्कूल गया, सकल और बिलास नाम के दो लड़के हैं, हमें इनके बीच में अंतर बताना। तो देखिए सकल जो है स्कूल गया था, लेकिन जो बिलास है वह स्कूल नहीं गया था।
दूसरा, सकल शारीरिक रूप से मजबूत और स्वस्थ था, उसे बार बार डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन बिलास जो है गठिया के मरीज था, उसके पास डॉक्टर के पास जाने के साधन नहीं थे। तीसरा, सकल ने क्या करा, कंप्यूटर में, कंप्यूटर प्रोग्राम में डिग्री हासिल कर ली, उसने कोर्स कर लिया और डिग्री हासिल कर लिया, उन्हें एक निजी फर्म में नौकरी मिल गई। जबकि बिलास ने परिवार का भरण पोषण करने के लिए अपनी माँ के साथ वही काम जारी रखा जो कि मछली बेचने का काम था। तो इस प्रकार सकल और बिलास की कहानी में अंतर था। सकल जो है बहुत आगे बढ़ गया, लेकिन बिलास वहीं का वहीं रह गया। चलिए समझ लेते हैं कि आप इसका लिखित उत्तर किस प्रकार प्राप्त कर सकते हैं।
स्माइल 3.0 होमवर्क का लिखित उत्तर प्राप्त करने के लिए आपको गूगल पर सर्च करना है बिना स्पेस दिए learn club by T dot blogspot dot com. इसके बाद आपके सामने हमारी वेबसाइट का इंटरफेस आ जाएगा। इसके बाद आपको ऊपर दी गई थ्री लाइन पर क्लिक करना है। इसके बाद नीचे की ओर प्लेलिस्ट खुल जाएगी, इसमें से आपको स्माइल 3.0 होमवर्क सॉल्यूशन पर क्लिक करना है। अब यहाँ से आप डेली का स्माइल 3.0 होमवर्क का सॉल्यूशन लिखित में प्राप्त कर सकते
अब लास्ट क्वेश्चन आपको दिया है, जनसंख्या दारिद्र्य से परिसंपत्ति में किस प्रकार बदल लाती है। यानी कि जो जनसंख्या है, जो लोगों की संख्या है, वे संपत्ति या फिर संसाधन में किस प्रकार बदले जा सकते हैं, हमें इसके बारे में बताना। तो देखिए नंबर एक का पॉइंट हमें यहाँ पर दिया है, कुछ लोग ऐसे हैं जो जनसंख्या को संपत्ति के बजाय दायित्व के रूप में देखते हैं, यानी कि वे सोचते हैं कि जनसंख्या से हमें कुछ नहीं मिलेगा बल्कि इससे हमारा कुछ पास में जाएगा, लेकिन ये सच नहीं है। लोगों को एक उत्पादक संपत्ति में बदला जा सकता है, यानी कि जो लोग हैं वे उत्पादन कर सकते हैं, उत्पादन देने वाली संपत्ति के रूप में हम बदल सकते हैं यदि हम उनका शिक्षा में इन्वेस्ट करें, है ना, प्रशिक्षण में इन्वेस्टमेंट करें, चिकित्सा देखभाल में इन्वेस्टमेंट करें, तो वो लोग हैं उनके अंदर स्किल आ जाएगी, है ना, कौशल आ जाएगा और वे संसाधनों में बदल सकते हैं, है ना। अब दूसरा हम देखते हैं यहाँ पर कि जिस प्रकार भूमि, जल, वन, खनिज हमारे बहुमूल्य प्राकृतिक संसाधन है, उसी प्रकार मनुष्य भी एक बहुमूल्य संसाधन है, है ना। यानी कि वे उससे क्या होगा, देश का आर्थिक विकास होगा। मनुष्य न केवल राष्ट्रीय संपत्ति का उपभोक्ता है बल्कि वह राष्ट्रीय धन का निर्माता भी हो सकता है। तीसरा, वास्तव में मानव संसाधन जो है भूमि और पूंजी जैसे अन्य संसाधनों से श्रेष्ठ है, क्योंकि वे भूमि और पूंजी का उपयोग करते हैं। भूमि और पूंजी अपने आप में उपयोग नहीं हो सकती। यानी जो मानव है वे देखिए क्या कर रहा है, भूमि और पूंजी बना रहा है और वह पूंजी का उपयोग भी कर ले रहा है और भूमि का उपयोग भी कर ले रहा है स्वयं का दिमाग लगाकर, लेकिन भूमि और पूंजी ऐसा नहीं कर सकते। तो इस प्रकार आपके सभी प्रश्न का आप उत्तर आ जाते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो वीडियो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले किसी नोट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।